आज मैं आपको बताने वारी हूँ सोराइसिस की बिमारी से निपटने के लिए कुछ घरेलो उपचारों के बारे में सोराइसिस एक प्रकार का बॉडी संक्रमन होता है यानि की इस बिमारी के अंतरगत हमारी शरीर के किसी भी हिस्से पर एनर्जी हो सकती है संक्रमन हो सकता है या फिर रेडनेस हो सकती है और इसी रेडनेस में काफी ज्यादा इचिंग यानि की खुझले भी होती है चलिए आग जानते हैं कुछ ऐसे घरेलू उप्चारों के बारे में जो सोराइसिस की परिशानी से आपको बाहर निकाल सकते हैं दोस्तों अगर आप सोराइसिस से पीडित हैं तो रोजाना कम से कम 4-5 दिन के लिए एक ग्लास करेले की जूस के अंदर निमू का रस मिलाकर लगातार सुभे खाली पेट जरूर सेवन करिए ऐसा करने से सोराइसिस की बिमारी में आपको काफी ज्यादा आराम मिल सकता है इसी के साथ साथ अगर आपकी बाड़ी पर काफी ज्यादा रैशिस हो रहे हैं और निमू के रस को आपस में मिक्स करके लेप बना कर भी अपने संक्रमन की जगा पर लगा सकते हैं ऐसा करने से आपको ठंड़क का अनुभव होता है और वो संक्रमन ठीक होने में भी आपको काफी मदद मिलती है इसी के साथ साथ तर्बूस की जूस का सेवन आप रोजाना कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो सेव का सेवन भी रोजाना कर सकते हैं अपनी डाइट पर ध्यान रखिए ज्यादा तेल मसारे वाला खाना मत खाईए और ज्यादा से ज्यादा पानी बीजे ये सारी चीजे सोराइसेस की बिमारी से आपको बहार निकालने के लिए मददगार है मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियोज को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे